हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस video में। आज की video में हम जानेंगे inverter ki battery me pani डालने का सही तरीका क्या है। अगर आपके पास inverter बैटरी है, अगर नहीं है तो आप ज़रूर कभी न कभी inverter बैटरी खरीदेंगे, इसलिए आपको यह video ज़रूर देख लेना चाहिए। video में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर यह video आप YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर यह video आप Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ आ गए हैं बैटरी inverter के पास। यहाँ आप देख रहे हैं बैटरी inverter रखा हुआ है। तो यहाँ एक बात ध्यान देंगे कि inverter के battery me pani डालते समय सुरक्षा का पूरा ध्यान दें। battery me pani डालने से पहले inverter को ऑफ कर दें, यानी बंद कर दें, और इसका जो मेन पावर आया है inverter के अंदर जो लाइट जाता है उसको भी ऑफ कर दें। उसके बाद ही battery me pani डालें। battery me pani डालने के लिए कुछ विशेष बातों का ध्यान देना है। यहाँ देखिए पानी कैसे डाला जाएगा। देखिए दो तरीका है पानी डालने का। यहाँ एक तो यहाँ से इसको खोलेंगे, जो इंडिकेटर यहाँ लगा हुआ है इस ढक्कन को खोलेंगे, पानी डाल सकते हैं। अगर आप यहाँ से पानी नहीं डालना चाहते तो यहाँ एक ढक्कन लगा हुआ है, इसको खोलेंगे, पेचकस के द्वारा इसको खोलेंगे ढक्कन को, तो यह खुल जाएगा। यहाँ हम नहीं खोल रहे हैं क्योंकि हमें पानी नहीं डालना है, केवल यह video बना रहे हैं आप लोगों को दिखाने के लिए कि कैसे पानी डाला जाता है। बैटरी में कितना पानी डालना चाहिए, यहाँ देखिए इंडिकेटर है, यहाँ आपको दिख रहा होगा, यहाँ ग्रीन सर्किल है यानी हरा सर्किल बना हुआ है, और यहाँ नीचे लाल दिख रहा होगा सर्किल बना हुआ है, यानी कि अधिकतम ये हरा जो है यहाँ तक पानी आप भर सकते हैं। और यहाँ देखिए लाल जो दिख रहा है, जो लाल दिख रहा है इससे कम पानी नहीं होना चाहिए, इसके बीच में ही पानी रहना चाहिए। जब भी बैटरी में हम पानी डालेंगे तो पानी डालने के लिए एक कुप्पी ले लेंगे। कुप्पी इसको जब ढक्कन खोल लेंगे तो कुप्पी को लगा देंगे और उसके बाद धीरे-धीरे पानी डालेंगे, आराम से पानी डालेंगे ताकि इस बैटरी के ऊपर कहीं पानी न गिरे। अगर यहाँ से डालेंगे तो इसको एक साइड कर लेंगे और उसके बाद यहाँ धीरे-धीरे इसको खोल करके एक तरफ कर लेंगे और कुप्पी को लगा करके धीरे-धीरे पानी डालेंगे और बीच-बीच में इसका लेवल चेक करते रहेंगे। जैसे ही लेवल सही हो जाएगा यानी कि हरा तक हो जाएगा तो पानी डालना बंद कर देंगे।
जब भी battery me pani डालें तो बैटरी का ही पानी डालें, डिस्टिल्ड वाटर डालें, नल का पानी ना डालें क्योंकि इसमें काफ़ी अशुद्धियाँ होती हैं। अगर नल का पानी डालेंगे तो आपकी बैटरी की लाइफ कम हो जाएगी।
तो दोस्तों यह video आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर यह video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर यह video आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें।
अब अगले विडीयो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।